अध्याय सात, प्रथम विश्व युद्ध से पूर्व अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति। प्रथम महायुद्ध विश्व की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना थी। इसने संसार के लगभग सभी देशों को प्रभावित किया। यूरोप के विभिन्न देशों के परस्पर कूटनीतिक संबंधों ने न केवल यूरोप को शक्तिशाली दलों में विभाजित किया, अपितु विश्व युद्ध को भी अनिवार्य बना दिया। यूरोप के राजनीतिक रंगमंच पर बिस्मार्क के उदय से पूर्व विभिन्न देशों के परस्पर संबंध मधुर थे और सहयोग व सद्भावना पर आधारित थे। किंतु बिस्मार्क की कूटनीति के कारण उनमें परिवर्तन आना प्रारंभ हो गया था। इस अध्याय के अंतर्गत हम यूरोप के विभिन्न देशों के अंतर्राष्ट्रीय कूटनीतिक संबंधों का अध्ययन करेंगे। संक्षेप में, इस समय यूरोप के विभिन्न देशों में परस्पर निम्नलिखित संधियाँ और प्रतिसंधियाँ हुई, जिन्होंने यूरोप के वातावरण को संदेहपूर्ण व अशांत करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। ड्री केसर बंद अथवा तीन सम्राटों का संघ। बिस्मार्क के नेतृत्व में जर्मनी ने 1870 ईस्वी में सेडान में युद्ध में बुरी तरह से पराजित कर दिया था। फ्रांस पर भारी धनराशि हर्जाने के रूप में लाद दी गई थी और उससे अल्सास व लॉरेन के महत्वपूर्ण प्रदेश छीन लिए गए थे। ये प्रदेश लोहे और कोयले के प्रमुख केंद्र थे। इनके छीने जाने के कारण फ्रांस जर्मनी से अत्यंत नाराज़ हो गया था और दोनों के संबंधों में बहुत अधिक तनाव उत्पन्न हो गया था। बिस्मार्क को भी ये भली भांति अभ्यास था कि फ्रांस कभी भी जर्मनी के विरुद्ध प्रतिशोधात्मक युद्ध प्रारंभ कर सकता है। इसलिए 1870 ईस्वी के बाद जर्मनी के विदेश नीति का प्रमुख उद्देश्य फ्रांस के यूरोप में मित्रहीन व एकाकी बनाए रखना था, ताकि वो जर्मनी के विरुद्ध कभी युद्ध प्रारंभ करने का साहस न कर सके। इसलिए बिस्मार्क ने अठारह ईस्वी में रूस और ऑस्ट्रिया के साथ एक समझौता कर लिया। यद्यपि ये कोई परंपरागत संधि या समझौता नहीं था, फिर भी जर्मनी, ऑस्ट्रिया और रूस उसे संधि के समान मान्यता प्रदान करते थे। 1870 से 1890 ईस्वी तक बिस्मार्क चांसलर के महत्वपूर्ण पद पर आसीन रहा। इस समस्त काल में उसने फ्रांस को यूरोप में एकाकी बनाए रखने की अपनी नीति को जारी रखा। अपने इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए उसने यूरोप के विभिन्न देशों से मित्रतापूर्ण संबंध बनाए रखे और जर्मनी विरोधी किसी संगठन को पनपने का अवसर प्रदान नहीं किया। बिस्मार्क विशेष रूप से इंग्लैंड और रूस से भयाक्रांत था, इसलिए अपने संपूर्ण राजनीतिक जीवन में उसने इन देशों से मैत्री संबंध बनाए रखने का प्रयास किया। इंग्लैंड को प्रसन्न बनाए रखने के उद्देश्य से उसने अपनी जल शक्ति का विकास नहीं किया और न ही उपनिवेश स्थापना की ओर कोई ध्यान दिया, क्योंकि इंग्लैंड उस देश को अपना शत्रु समझता था जो या तो औपनिवेशिक विस्तार में भाग लेता था अथवा जल सेना को शक्तिशाली बनाने का प्रयास करता था। पृष्ठ उन्यासी।
यही कारण था कि जर्मनी की स्थल सेना तो अत्यधिक शक्तिशाली थी, किंतु उसकी जल सेना शून्य थी। इस प्रकार बिस्मार्क ने अपनी कूटनीतिक प्रतिभा के द्वारा जर्मनी को उस भीषण संघर्ष से बचाए रखा जो जल सेना के विकास के कारण निश्चित रूप में हो सकता था। बिस्मार्क यूरोप में ऑस्ट्रिया, जर्मनी, रूस, फ्रांस और इंग्लैंड को महाशक्तियाँ मानता था और उनमें से कम से कम तीन को एक दल में रखना चाहता था। एक बार इस संदर्भ में उसने एक राजदूत से कहा भी था, तुम यूरोप में राजनीतिक रंगमंच पर तीन व्यक्तियों की पार्टी के महत्व को भूल गए हो। संसार में कोई व्यक्ति अल्पसंख्यक वर्ग में नहीं रहना चाहता। पाँच शक्तियों द्वारा शासित इस संसार में सदैव तीन के साथ बने रहने का प्रयास करो। बिस्मार्क इटली को यूरोप की महाशक्ति स्वीकार नहीं करता था। जब इटली के संबंध में उसके विचार जानने का प्रयास किया गया, तब उसने उत्तर दिया था, इटली एक महाशक्ति नहीं है। हम उसे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में केवल प्रदर्शन के लिए बुलाते हैं। बिस्मार्क की सफल कूटनीतिक प्रतिभा की ओर संकेत करते हुए एक बार सम्राट विलियम ने कहा था, वो एक जादूगर है जो एक साथ पाँच गेंदें आसमान में उछाल सकता है और उनमें से किसी को भी पृथ्वी पर गिरने नहीं देता। संक्षेप में, बिस्मार्क की विदेश नीति का प्रमुख आधार फूट डालो और शासन करो का सिद्धांत था। तीन सम्राटों के संघ के उद्देश्य। नंबर एक 1871 ईस्वी में फ्रांस में जो सीमाएँ निर्धारित की गई थी, उनकी सुरक्षा की जाए। यदि उन सीमाओं में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन होता है, तब हम सब उस पर नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास करेंगे। नंबर दो, पूर्वी समस्या के प्रदेशों की ओर तीन देश सामूहिक रूप से ध्यान देंगे। नंबर तीन, जर्मनी, ऑस्ट्रिया और रूस निरंकुश शासन व्यवस्था के पोषक थे, अतः उनका मूल्य उद्देश्य निरंकुश एवं स्वेच्छाचारी व्यवस्था के गौरव को बनाए रखना था। तीनों राष्ट्र क्रांतिकारी समाजवाद से भयभीत थे, इसलिए उनका उद्देश्य समाजवादी विचारधारा के प्रभाव को कुचलना भी था। नंबर चार, अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को हल करने के लिए मित्र राष्ट्र समय समय पर सभाएँ करते रहेंगे। सन 1872 से 1878 तक तीन सम्राटों का संघ भली प्रकार से कार्य करता रहा, किंतु 1878 ईस्वी की बर्लिन संधि के समय उसे करारा धक्का लगा। बर्लिन सम्मेलन में जर्मनी ने ऑस्ट्रिया को समर्थन प्रदान किया, जिससे रूस को गहरा आघात पहुँचा। अतः इस अवसर पर रूस ने घोषित किया कि यदि जर्मनी 100 वर्ष तक संधि को बनाए रखने का इच्छुक है, तब उसे अपने रवैये में परिवर्तन करना चाहिए। पृष्ठ 80 रूस ने 1878 से 1881 ईस्वी तक तीन वर्ष लगातार जर्मनी का विरोध जारी रखा, किंतु बिस्मार्क ने रूस को प्रसन्न बनाए रखने के लिए प्रत्येक पक्ष पर उसका समर्थन किया। जब बल्गेरिया का संकट अपनी पराकाष्ठा पर था, बिस्मार्क ने ऑस्ट्रिया के स्थान पर रूस का समर्थन किया और रूस के जार को प्रसन्न करने के लिए उसने घोषित किया कि बल्गारिया में मैं रूसी हूँ। बिस्मार्क ने रूस को ये भी आश्वासन दिया कि बर्लिन सम्मेलन के समय ऑस्ट्रिया का समर्थन करने की उसकी इच्छा नहीं थी। उसने तो केवल एक ईमानदार दलाल के रूप में कार्य किया था। ये वास्तव में बिस्मार्क की एक असाधारण प्रतिभा थी कि वो ऑस्ट्रिया व रूस दोनों के साथ मधुर संबंध बनाए रहा, जिनकी तुलना एक साथ प्रसिद्ध इतिहासकार ने उन दो इंजनों से की है जो एक पटरी पर विपरीत दिशाओं में चल रहे हों और जिनमें भिड़ंत होना अनिवार्य हो। बिस्मार्क इस टक्कर को अपनी राजनीतिक क्षमता से रोकना चाहता था। अठारह ईस्वी में तीन सम्राटों के संघ को दोहराया गया, किंतु निम्नलिखित कारणों से 1877 ईस्वी में ये संधि भंग हो गई। नंबर एक, इस समय तक ऑस्ट्रिया के हित के कारण जर्मनी ने भी पूर्वी समस्या में रुचि लेनी प्रारंभ कर दी थी। जर्मनी व ऑस्ट्रिया दोनों घनिष्ठ मित्र थे, जिसके कारण बिस्मार्क को पूर्वी समस्या में रुचि लेनी पड़ी। परंतु ऐसा करने से दूसरा मित्र रूस नाराज़ हो गया, क्योंकि ऑस्ट्रिया और रूस दोनों के संबंध पूर्वी समस्या के प्रश्न पर एक दूसरे से टकराते थे। जर्मनी द्वारा निरंतर ऑस्ट्रिया का सहयोग किए जाने के कारण रूस उससे नाराज़ हो गया। नंबर दो, बिस्मार्क संरक्षण की नीति का समर्थक था। उसने आयातित माल पर भारी चुंगी लगाई, जिसके कारण बाह्य देशों से आने वाला माल अत्यंत महँगा होता जाता था और उसे जर्मनी में नहीं बेचा जा सकता था। इस समय तक रूस एक कृषि प्रधान देश था और जर्मनी अपनी आवश्यकता का अधिकांश अनाज उससे ही माँगता था। किंतु बिस्मार्क की संरक्षण की नीति ने जर्मनी में रूसी अनाज की बिक्री के कार्य को असंभव कर दिया था। इससे रूस अत्यंत नाराज़ हो गया था। वो अपनी आर्थिक कठिनाई के लिए जर्मनी को पूरी तरह उत्तरदायी समझता था। नंबर तीन, इस समय रूस पान स्लाव आंदोलन के कार्य में संलग्न था। उसका मुख्य उद्देश्य समस्त स्लाव जाति को एक राष्ट्र के रूप में संगठित करना था। दूसरी ओर जर्मनी में पान जर्मनी आंदोलन दिन प्रतिदिन उन्नति करता जा रहा था और उसका उद्देश्य जर्मनी जाति को संगठित करना था। बिस्मार्क उसका नेता था। इस प्रकार दोनों आंदोलनों के उद्देश्य एक दूसरे के विरुद्ध थे, जिसके कारण बाध्य होकर रूस जर्मनी को अपना विरोधी समझने लगा। नंबर चार, इसी बीच फ्रांस में जनरल बुलांजे का उदय हुआ। उसका प्रमुख नारा था फ्रांस की पराजय का जर्मनी से बदला लेना, और इसी के आधार पर उसने फ्रांस में प्रसिद्धि प्राप्त की। फ्रांस और जर्मनी के बीच युद्ध अवश्यंभावी प्रतीत होने लगा था। बिस्मार्क ने जब रूस के दृष्टिकोण को जानना चाहा तो रूस ने उत्तर दिया, तीन युद्धों में रूस तटस्थ रहा है। रूस को अपने हितों को बेहतर पैमाने पर विचारना चाहिए और वो प्रशा की सहायता का वचन नहीं दे सकता, क्योंकि आपकी मित्रता ऑस्ट्रिया के सम्राट फ्रांसिस जोसेफ से है। पृष्ठ इक्यासी। इस प्रकार जर्मनी और रूस के मध्य एक दरार उत्पन्न हो गई, जिसने तीन सम्राटों के संघ को समाप्त कर दिया।
परंतु फिर भी बिस्मार्क ने पूरी तरह से रूस का साथ नहीं छोड़ा। उसने रूस को ये आश्वासन दिया कि ऑस्ट्रिया का मित्र होने के बावजूद भी वो रूस का विरोधी नहीं है। बर्लिन सम्मेलन में बोस्निया और हर्जेगोविना के प्रदेश ऑस्ट्रिया के प्रशासन हेतु दिए जाने में उसने ऑस्ट्रिया का पक्ष केवल इसलिए ग्रहण किया था क्योंकि रूस ने पहले ही बेसारेबिया, कार्स और खार्तूम के प्रदेशों पर अधिकार कर लिया था। वास्तव में बिस्मार्क ने इस सम्मेलन में रूस के प्रतिनिधि के समान कार्य किया था और उसे आशा थी कि रूसवासी उसका सम्मान करेंगे, किंतु रूस के रवैये को देखकर ये आश्चर्यचकित रह गया था। पुनर्आश्वासन संधि। 1877 ईस्वी में बिस्मार्क ने रूस के साथ पुनः एक संधि की और पुरानी शराब को नई बोतल में भरने का प्रयास किया। इस संधि की निम्नलिखित धाराएँ प्रमुख थीं। नंबर एक, ये संधि तीन वर्ष के लिए की गई थी। नंबर दो, यदि कोई चौथा राज्य तीनों में से किसी एक पर आक्रमण करेगा तब शेष तटस्थ बने रहेंगे। प्रत्येक राष्ट्र दूसरे के हितों को ध्यान में रखते हुए तटस्थता की नीति का पालन करेगा। नंबर तीन, रूस ने ऑस्ट्रिया को बर्लिन की संधि में प्रदत्त अधिकारियों की पुष्टि कर दी। नंबर चार, तुर्की साम्राज्य में प्रत्येक परिवर्तन तीनों मित्र देशों की स्वीकृति से किया जाएगा। नंबर पाँच, युद्ध के अवसर पर बासफोरस और डार्डनेलीज के द्वीपों को पूरी तरह से बंद रखा जाएगा। यदि तुर्की किसी देश के लिए इन्हें खोलेगा, तब सभी देश सामूहिक रूप से इसका विरोध करेंगे। कहा जाता है कि जर्मनी और रूस की इस नई मित्रता को ऑस्ट्रिया व रूस के मध्य युद्ध पर अंकुश लगा दिया गया तथा फ्रेंको रूसी गुटबंदी को रोक दिया गया। द्विराज्य संधि। धीरे धीरे रूस व जर्मनी के संबंधों में गिरावट आने लगी। वस्तुतः जर्मनी का एकीकरण रूस की तटस्थता के कारण संभव हुआ और जर्मनी को इसके लिए रूस का आभारी होना चाहिए था, किंतु फिर भी जर्मनी ने बर्लिन संधि में ऑस्ट्रिया का सहयोग किया था, क्योंकि वहां जर्मन बहुत बड़ी संख्या में निवास करते थे और बिस्मार्क उनकी सहानुभूति अर्जित करना चाहता था। रूस बिस्मार्क के इस व्यवहार से अत्यंत क्षुब्ध हो गया था। बर्लिन की संधि का सबसे महत्वपूर्ण अंश ये था कि उसके कारण रूस और जर्मनी के संबंधों में तनाव उत्पन्न हो गया था। ऑस्ट्रिया और रूस के मध्य सीमा संबंधी विवाद को सुलझाने के लिए अठारह ईस्वी में एक कमीशन नियुक्त किया गया था। जर्मनी, इंग्लैंड और रूस इस कमीशन के सदस्य थे और उन्होंने जो निर्णय बहुमत से किया था वो रूस विरोधी था, जिसके लिए रूस ने जर्मनी को उत्तरदायी ठहराया, किंतु ये रूस की महान भूल थी और अनावश्यक रूप से उसने ऑस्ट्रिया विरोधी रुख अपना लिया था। पृष्ठ बयासी। जर्मनी भी रूस के बदलते हुए व्यवहार से सशंकित था, इसलिए अठारह ईस्वी में उसने ऑस्ट्रिया के साथ एक गुप्त संधि कर ली, जो द्विराज्यीय संधि के नाम से जानी जाती है।
बिस्मार्क ने ऑस्ट्रिया के साथ इस द्विराज्य संधि को करने में काफ़ी जल्दी की, क्योंकि ऑस्ट्रिया का प्रधानमंत्री शीघ्र त्यागपत्र देने जा रहा था। वो बिस्मार्क का मित्र था और बिस्मार्क अपने मित्र के कार्यालय में ऑस्ट्रिया के साथ संधि करना चाहता था। अतः दोनों प्रधानमंत्री गेस्टिन नामक स्थान पर आपस में संधि की शर्तें तय करने के लिए मिले और वियना में पुनः अपने राजाओं से वार्ता करके मिलने का निश्चय किया। ऑस्ट्रिया के सम्राट जोसेफ ने बिना किसी हिचकिचाहट के संधि की शर्तों को तय कर दिया, किंतु बिस्मार्क को अपने राजा की स्वीकृति प्राप्त करने के लिए काफ़ी पापड़ बेलने पड़े। बिस्मार्क द्वितीय को रूसी हमले का कोई भय नहीं था और न ऑस्ट्रिया के साथ वह कोई संधि ही करना चाहता था। किंतु अपने शक्तिशाली और प्रभुत्व संपन्न प्रधानमंत्री के सम्मुख उसे समर्पण करना पड़ा। इस प्रकार 7 अक्टूबर अठारह ईस्वी को द्विराज्य संधि पर हस्ताक्षर हुए। इस संधि की प्रमुख शर्तें इस प्रकार से थीं। नंबर एक, संधि की प्रस्तावना में शांति व्यवस्था को बनाए रखने का उल्लेख किया गया। नंबर दो, ये एक गुप्त संधि होगी। नंबर तीन, ये संधि तीन वर्ष के लिए की गई थी, परंतु यदि किसी भी देश ने संधि की शर्तों की समाप्ति के लिए एक वर्ष पूर्व तक वार्ता के लिए कोई प्रस्ताव प्रस्तुत नहीं किया, तब इसका कार्यकाल स्वतः तीन वर्ष के लिए बढ़ जाएगा। नंबर चार, यदि किसी भी देश पर रूस आक्रमण करता है, तब दूसरा अपने मित्र की सहायता करेगा। नंबर पाँच, यदि कोई अन्य देश किसी मित्र पर आक्रमण करता है तो रूस तटस्थ रहता है, तब दूसरे मित्र देश तटस्थ रहेंगे। नंबर छह, किंतु यदि कोई देश रूस की सहायता से किसी एक पर आक्रमण करेगा, तब दूसरा देश अपने मित्र की सहायता करेगा। उपरोक्त शर्तों से ये स्पष्ट हो जाता है कि ये संधि पूर्णतया रूस के विरोध में की गई थी, क्योंकि रूस ऑस्ट्रिया व जर्मनी का प्रमुख शत्रु था। संधि के प्रभाव। नंबर एक, संधि 1888 ईस्वी तक गुप्त बनी रही। इस संधि की तिथि के तीन वर्ष बाद यद्यपि इटली ने भी इसे स्वीकार कर लिया था, किंतु उसे इसकी शर्तों का स्पष्ट ज्ञान नहीं था। यूरोप के अन्य देशों को भी इसकी शर्तों का अनुमान मात्र था, जिसके कारण वे जर्मनी के प्रति संदेहशील हो गए थे। नंबर दो, संधि की शर्तों ने जर्मनी को अत्यंत शक्तिशाली बना दिया था और यूरोप के पुराने शक्ति संतुलन को भंग कर दिया था। पहले फ्रांस और रूस शक्ति संतुलन के केंद्र बिंदु थे, किंतु इस संधि के बाद उनका कोई महत्व नहीं रह गया था और बिस्मार्क को फ्रांस को कुचलने का अवसर प्राप्त हो गया था। बिस्मार्क ने इस संबंध में घोषित किया था, छह सप्ताह पूर्व रूस युद्ध के स्वप्न देख रहा था, किंतु ऑस्ट्रिया के साथ मेरे संबंधों के कारण उसे सद्बुद्धि आ गई थी। पृष्ठ तिरासी। नंबर तीन, द्विराज्य संधि की स्थापना से रूस को अत्यधिक हानि उठानी पड़ी। वो यूरोप में लगभग एकाकी रह गया था। प्रसिद्ध इतिहासकार गूच ने इस संबंध में ये उल्लेख किया है, सेंस्टीफेनो की संधि के कारण रूस व ऑस्ट्रिया के संबंध खराब हो गए थे, किंतु अब उसने जर्मनी का समर्थन भी खो दिया था। नंबर चार, यद्यपि बिस्मार्क ये कहा करता था कि गुटबंदियों मेरे दुस्वप्न हैं, परंतु वो स्वयं वास्तव में यूरोप में गुटबंदियों का जनक था। संधि एवं प्रतिसंधियों का क्रम प्रथम महायुद्ध के विस्फोट के समय तक चलता रहा। कुछ विद्वान बिस्मार्क को युद्ध के विस्फोट के लिए उत्तरदायी ठहराते हैं, किंतु वास्तव में जब तक बिस्मार्क सत्ताधारी रहा, उसकी संधियाँ उद्देश्य और वस्तु स्थिति में सुरक्षात्मक थीं और युद्ध का कारण नहीं बनी। नंबर पाँच, बिस्मार्क ने अठारह ईस्वी के सडोवा के युद्ध में ऑस्ट्रिया को पराजित कर दिया था, किंतु उसने उसका अपमान नहीं किया। किंतु विलियम कैसर ने शक्ति ग्रहण करने के बाद उसकी आंतरिक व्यवस्था में घुसकर उसे कुचलना चाहा, किंतु बिस्मार्क ने इसका घोर विरोध किया। वो ऑस्ट्रिया के साथ मधुर संबंध बनाए रखना चाहता था, परंतु 1807 ईस्वी में फ्रांस को सेडान के युद्ध में पराजित करने के बाद बिस्मार्क ने उसके साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार नहीं किया। इसलिए जर्मनी और फ्रांस की मित्रता स्थापित होना संदिग्ध हो गया था। बिस्मार्क ने अठारह ईस्वी में ऑस्ट्रिया के साथ संधि करने के बाद घोषित किया था कि ये मेरे अठारह के कार्य की आपूर्ति है। नंबर छह, कालांतर में बिस्मार्क अपनी विदेश नीति के उद्देश्यों को बनाए रखने में असफल रहा और अठारह ईस्वी में ऑस्ट्रिया से संधि करके उसने स्वतः अपने सिद्धांत पाँच में से तीन से मित्रता बनाए रखने का सिद्धांत को झुटला दिया था। उसने इटली, रोमानिया और तुर्की के साथ समझौते किए ताकि यूरोप में वो बहुमत प्राप्त किए रहे। नंबर सात, ऑस्ट्रिया को निश्चय ही इस संधि से लाभ हुआ था। इसने पूर्वी समस्या में स्वतंत्र रूप से रुचि लेना आरंभ कर दिया था। ऑस्ट्रिया भली प्रकार जानता था कि बिस्मार्क को उसकी मित्रता की अत्यंत आवश्यकता थी और उसने इस स्थिति का पूरा लाभ उठाया था। नंबर आठ, द्विराज्यीय संधि ने तीन सम्राटों के संघ पर विपरीत प्रभाव डाला। इस संधि ने तीन सम्राटों के संघ में शिथिलता उत्पन्न कर दी, किंतु फिर भी बिस्मार्क ने सन अठारह तक अपनी कूटनीति द्वारा उसके अस्तित्व को बनाए रखने का प्रयास किया। अतः इतिहासकारों की ये मान्यता उचित ही प्रतीत होती है कि द्विराज्यीय संधि की स्थापना बिस्मार्क की कुशलता का सर्वश्रेष्ठ नमूना थी। त्रिराज्यीय संधि। सन 1871 के बाद बिस्मार्क की विदेश नीति का उद्देश्य अपनी विजयों को सुरक्षित रखना तथा यूरोप में शांति बनाए रखना था। उसने फ्रांस को उपनिवेश स्थापना के लिए प्रोत्साहित किया ताकि वो अल्सास व लॉरेन की हानि को भूल जाए। ट्यूनिस के प्रदेश पर इटली और फ्रांस दोनों अपनी आँखें गड़ाए हुए थे।
बिस्मार्क ने फ्रांस को उस पर अधिकार करने के लिए प्रोत्साहित किया और इटली की आकांक्षाओं के विरुद्ध फ्रांस ने वहाँ पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। पृष्ठ चौरासी। इटली तत्कालीन यूरोप का एक प्रमुख राष्ट्र था। वो जर्मनी के साथ संधि करने का इच्छुक था, किंतु प्रारंभ में बिस्मार्क इसके लिए तैयार नहीं था, क्योंकि वो इटली को स्वार्थी और अवसरवादी समझता था। कालांतर में निम्नलिखित दो कारणों से उसने अपना दृष्टिकोण बदल लिया था। नंबर एक, उसे फ्रांस और इटली के गठबंधन का भ्रम उत्पन्न हो गया था। नंबर दो, इटली और ऑस्ट्रिया एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे और इस प्रकार ऑस्ट्रिया रूस तथा इटली जैसे दो शत्रुओं से घिरा हुआ था। अतः बिस्मार्क इस पहेली को हल करने के लिए अब इटली से मैत्री संबंध स्थापित करने का इच्छुक था। दूसरी ओर जब इटली ने अपने आप को फ्रांस के द्वारा ट्यूनिस पर अधिकार करने के बाद एकाकी और अपमानित अनुभव किया, तब उसने द्विराज्यीय संधि को स्वीकार करने की इच्छा प्रकट की। बिस्मार्क इस प्रकार के प्रस्ताव को स्वीकार करने के लिए पहले से ही तैयार था। उसने इटली को समझाया कि वो ऑस्ट्रिया के साथ अपने झगड़ों का निपटारा कर ले और तब 20 मई 1882 को ऑस्ट्रिया, जर्मनी और इटली के मध्य त्रिराज्यीय संधि संपन्न हुई। इस संधि की मुख्य धाराएँ इस प्रकार से थी। नंबर एक, यदि इटली पर फ्रांस आक्रमण करे, तब उसके मित्र ऑस्ट्रिया व रूस उसकी सहायता करेंगे। इटली भी फ्रांस द्वारा आक्रमण किए जाने पर जर्मनी की सहायता करेगा। नंबर दो, यदि रूस जर्मनी अथवा ऑस्ट्रिया पर आक्रमण करे, तब इटली तटस्थ बना रहेगा। नंबर तीन, यदि रूस फ्रांस की सहायता से जर्मनी व ऑस्ट्रिया पर आक्रमण करता है, तब इटली भी अपने मित्रों की सहायता करेगा। नंबर चार, ये संधि पाँच वर्ष के लिए की गई। नंबर पाँच, इस संधि को गुप्त रखा जाएगा। इटली इस संधि में इंग्लैंड को भी सम्मिलित करना चाहता था, किंतु बिस्मार्क ने इसका विरोध किया। फिर त्रिराज्यीय संधि के कर्ताओं ने इटली के इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया कि संधि को कभी भी इंग्लैंड के विरुद्ध प्रयोग नहीं किया जाएगा। बिस्मार्क इस संधि को शांति का संघ, लीग ऑफ़ पीस कहा करता था। इस प्रकार यद्यपि इटली त्रिराज्य संधि के अनुसार जर्मनी व ऑस्ट्रिया का मित्र बन गया था, किंतु फिर भी जर्मनी और ऑस्ट्रिया के इटली से संबंध निम्नलिखित कारणों से मधुर नहीं थे। नंबर एक, बिस्मार्क सदैव इटली को अविश्वसनीय समझता था। उसकी धारणा थी कि इटली की नीति श्रृंगाल के समान थी, जो सदैव अवसर का लाभ उठाना जानता था। इसलिए 1880 ईस्वी में ही उसने घोषित किया था कि हमें बहुत कम आशा है कि इटली हमारा मित्र बना रहेगा। इसके विपरीत हमें विश्वास है कि वो शीघ्र हमारे शत्रुओं के साथ गठबंधन कर लेगा। नंबर दो, ऑस्ट्रिया और इटली दोनों अल्बानिया पर अपना प्रभुत्व समझते थे। नंबर तीन, ऑस्ट्रिया परतंत्र इटली के भाग को स्वतंत्र करने के लिए तैयार नहीं था। नंबर चार, जर्मनी तुर्की का मित्र था, किंतु इटली ने सन 1911 में तुर्की पर अधिकार करके ट्रिपोली पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया था। पृष्ठ पिचासी।
इस संधि के संपन्न होने के बाद एक इटालियन ने कहा था, यद्यपि हम इस संधि के लिए सहमत हो गए हैं, लेकिन किसी को भी इससे प्रेम नहीं है। संधि प्रथम विश्व युद्ध के होने पर स्वतः भंग हो जाएगी। वस्तुतः उसकी भविष्यवाणी पूरी तरह से सत्य सिद्ध हुई। सन 1914 के प्रथम विश्व युद्ध के विस्फोट के अवसर पर इटली ने जर्मनी और ऑस्ट्रिया का साथ नहीं दिया। अपितु मित्र राष्ट्रों की ओर से लंदन की संधि करने के बाद इस महायुद्ध में भाग लिया। संधि की आलोचना। बिस्मार्क ने इन संधियों को गुप्त रखने की एक भयंकर भूल की। यदि ये संधियाँ गुप्त न होकर स्पष्ट होती, तब ये निश्चित रूप से इतनी खतरनाक नहीं होती। यद्यपि यूरोप के राष्ट्र इनकी धाराओं से अवगत नहीं थे, किंतु अपना अनुमान और बहम के आधार पर उन्होंने इसकी धाराओं की कल्पना कर ली थी और प्रत्येक देश इन्हें अपने विरुद्ध अनुभव करने लगा था। तुर्की का अनुमान था कि ये संधियाँ उसके विभाजन के लिए की गई थी। इंग्लैंड इन्हें अपने समुद्री अधिकारों का विरोधी समझता था। प्रसिद्ध इतिहासकार थॉमसन ने उचित ही लिखा है कि इन संधियों ने प्रत्येक राज्य के भय को बढ़ा दिया था, क्योंकि कोई दूसरा राज्य इनके स्वरूप से अवगत नहीं था और इसलिए प्रत्येक राष्ट्र इन संधियों के विरोध में मित्र प्राप्त करने का इच्छुक था। बिस्मार्क ने भी द्विराज्यीय संधि को करके रूस को एकाकी बनाने तथा त्रिराज्यीय संधि के द्वारा फ्रांस को मित्र विहीन बनाने की भूल की थी। उसने ये नहीं सोचा था कि कालांतर में वे दोनों एक दूसरे के साथ गठबंधन कर लेंगे। यद्यपि दोनों देशों के हित कई स्थानों पर एक दूसरे से टकराते थे। फ्रांस में राजक्रांति पहले ही हो चुकी थी और वो प्रजातंत्रात्मक व्यवस्था का पोषक था, जबकि रूस एक तंत्रात्मक व्यवस्था का समर्थक था। वहाँ सामंतों को विशेष महत्व प्राप्त था। इस प्रकार यद्यपि रूस फ्रांस की तुलना में अधिक पीछे था, किंतु अठारह सौ तिरानवे चौरानवे ईस्वी में उन दोनों ने जर्मनी के विरुद्ध एक संगठन बना लिया था। इन संधियों से जर्मनी को विशेष धक्का लगा। वो यूरोप में अपने बहुमत को बनाए नहीं रख सका और इसलिए उसने इटली और तुर्की से मैत्री संबंध बनाए रखने का प्रयास किया। इस संदर्भ में इतिहासकारों की धारणा है कि गुटबंदियों का प्रारंभ जर्मनी के लिए लाभकारी सिद्ध हुआ, किंतु जब अन्य देशों ने भी उसकी विरोधी संधियों को करना प्रारंभ कर दिया, तब जर्मनी की स्थिति खराब होने लगी। फ्रांस और रूस के मध्य संधि। 31 दिसंबर अठारह सौ तिरानवे को फ्रांस और रूस ने त्रिराज्य संधि के विरोध में एक द्विराज्य संधि कर ली। इस संधि को अंतिम रूप दिए जाने में पर्याप्त समय लगा। इस देरी के लिए निम्नलिखित कारण उत्तरदायी ठहराए जा सकते हैं। नंबर एक, प्रशा के चांसलर बिस्मार्क ने सन 1870 में सेडान के युद्ध में फ्रांस को बुरी तरह पराजित कर दिया था। तदंतर उसकी विदेश नीति का प्रमुख उद्देश्य फ्रांस और यूरोप में एकाकी व मित्रहीन बनाए रखना था, जबकि फ्रांस की नीति का मुख्य लक्ष्य अपने एकाकीपन को समाप्त करना तथा जर्मनी के विरुद्ध प्रतिशोधात्मक युद्ध करना था। जब तक बिस्मार्क चांसलर के पद पर आसीन रहा, उसने फ्रांस को अपने उद्देश्य में सफल नहीं होने दिया। पृष्ठ छियासी। उसने उन सभी राज्यों से येन केन प्रकारेण मधुर संबंध बनाए रखे।
जिनसे फ्रांस की मित्रता की संभावना भी हो सकती थी। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए उसने तीन सम्राटों के संघ की स्थापना की और उसे अठारह ईस्वी तक सफलतापूर्वक चलाए रखा। किंतु सन 1878 की बर्लिन की संधि के कारण इसमें एक दरार उत्पन्न हो गई थी। फिर भी बिस्मार्क ने रूस का साथ नहीं छोड़ा। उसने रूस के साथ पुनर्आश्वासन संधि द्वारा मधुर संबंध बनाकर तीन सम्राटों के संघ को सन अठारह तक बनाए रखा। परंतु 1890 ईस्वी में बिस्मार्क के द्वारा चांसलर पद से त्यागपत्र दिए जाने के कारण 1890 ईस्वी में इसे दोहराया नहीं जा सका। नंबर दो, फ्रांस रूस से संधि कर लेने के बाद भी जर्मनी द्वारा युद्ध की घोषणा से भयभीत था, इसलिए फ्रांस शांति की नीति का समर्थक था। देशभक्त गम्बेटा ने इस संदर्भ में कहा था, हमें उस समय तक जर्मनी से शांतिपूर्ण संबंध स्थापित नहीं करने चाहिए और रूस के साथ संधि नहीं करनी चाहिए, जब तक हमारे पास एक शक्तिशाली संगठित सेना ना हो। नंबर तीन, फ्रांस और रूस की विचारधारा और प्रशासनिक पद्धति में विशाल अंतर था। रूस को भय था कि यदि उसने फ्रांस के साथ कोई संधि कर ली, तब उसकी क्रांतिकारी संभावनाएँ रूस में फैल जाएँगी। रूस के विदेश मंत्री ने इस संदर्भ में कहा भी था, मैं फ्रांस से घृणा करता हूँ, क्योंकि वो क्रांतिकारी भावना के प्रचार का केंद्र रह चुका है और है। नंबर चार, फ्रांस के विदेश मंत्री की लंबी बीमारी के कारण भी इस संधि में पर्याप्त विलंब हुआ। संधि के लिए उत्तरदायी परिस्थितियाँ। अठारह ईस्वी में जर्मनी और रूस में युद्ध के चिन्ह स्पष्ट दृष्टिगोचर होने लगे थे तथा ये प्रतीत होने लगा था कि जर्मनी शीघ्र ही फ्रांस पर आक्रमण कर देगा। रूस की इस घोषणा ने कि फ्रांस को एक शक्तिशाली देश के रूप में देखना चाहता है, फ्रांस को बल प्रदान किया। 1875 ईस्वी में फ्रांस और जर्मनी के संबंध और भी तनावपूर्ण हो गए। रूस ने इस अवसर पर पुनः फ्रांस का पक्ष लिया। 1877 से अठारह तक परिस्थितियाँ अत्यंत शोचनीय हो गईं और दोनों देशों ने आपसी कूटनीतिक संबंधों को भंग कर दिया। रूस ने अठारह ईस्वी में फ्रांस के सम्मुख मित्रता का प्रस्ताव रखा, किंतु जर्मनी के भय के कारण फ्रांस ने इसे स्वीकार नहीं किया। अठारह ईस्वी में बल्गेरिया के संकट के समय फ्रांस ने रूस की नीति का समर्थन किया, किंतु फ्रांस में जनरल बुलांजे के उदय ने परिस्थिति को इतना गंभीर बना दिया कि युद्ध का विस्फोट अवश्यंभावी हो गया। इस गंभीर परिस्थिति में जर्मनी ने युद्ध से काफ़ी भावी नीति के संबंध में ये जानकारी प्राप्त करने का प्रयास किया कि क्या जर्मनी व फ्रांस के विरुद्ध युद्ध प्रारंभ होने पर वो जर्मनी का साथ देगा। रूस ने जर्मनी और फ्रांस के विरुद्ध युद्ध के अवसर पर फ्रांस को नैतिक समर्थन देने की घोषणा की। रूस के ग्रांड ड्यूक ने 1880 ईस्वी में फ्रांस की राजधानी पेरिस की यात्रा की, जहाँ उसका भारी स्वागत किया गया। फ्रांस में अठारह ईस्वी में उच्च कोटि की राइफल्स का निर्माण किया गया। रूस ने भी इस प्रकार के राइफलों को बनाने में फ्रांस से सहायता मांगी और ये वचन दिया कि वो इन राइफलों का कभी भी फ्रांस के विरुद्ध प्रयोग नहीं करेगा। सन अठारह व अठारह में रूस ने जर्मनी से ऋण प्राप्त करने के प्रयास किए, किंतु उसकी ये मांग स्वीकार नहीं की गई। फ्रांस ने इन दोनों अवसरों पर रूस की सहायता की। 1890 ईस्वी में ग्रांड ड्यूक ऑफ़ रूस ने पुनः पेरिस की यात्रा की और दोनों देशों, अर्थात फ्रांस और रूस के बीच परस्पर संधि कराने में अपने प्रभाव का प्रयोग किया। पृष्ठ सत्तासी। 1890 ईस्वी में बिस्मार्क के त्यागपत्र के बाद कैप्रीवी को जर्मनी में चांसलर के पद पर नियुक्त किया गया। वो इंग्लैंड के साथ मित्रता स्थापित करना चाहता था। उसने 1890 ईस्वी में पुनर्आश्वासन संधि को दोहराए जाने की ओर कोई विशेष ध्यान नहीं दिया। 1890 से 1914 ईस्वी के मध्य का समय कूटनीतिक अराजकता के रूप में जाना जाता है। फिर भी फ्रांस और रूस के संबंधों में पर्याप्त सुधार हुआ। रूस की धन और शस्त्र संबंधी आवश्यकता की फ्रांस ने पूर्ति की। इस प्रकार रूस को बाल्कन प्रायद्वीप में शक्ति संतुलन बनाए रखने के लिए एक मित्र की आवश्यकता थी। इस प्रकार रूस व फ्रांस के संबंध उत्तरोत्तर मधुर होते चले गए और अठारह सौ तिरानवे चौरानवे ईस्वी में दोनों ने आपस में एक संधि कर ली, जिसकी प्रमुख शर्तें इस प्रकार से थी। नंबर एक, ये संधि गुप्त रखी जाएगी। नंबर दो, जिस समय तक ऑस्ट्रिया, जर्मनी व इटली के मध्य संधि जारी रहेगी, उस समय तक ये संधि चलती रहेगी। नंबर तीन, यदि जर्मनी ऑस्ट्रिया के सहयोग से फ्रांस पर आक्रमण करेगा, तब रूस उसकी सहायता करेगा। नंबर चार, यदि ऑस्ट्रिया रूस पर जर्मनी की सहायता से आक्रमण करेगा, तब फ्रांस अपने मित्र रूस की अपनी संपूर्ण शक्ति से सहायता करेगा। यद्यपि ये एक सुरक्षात्मक संधि थी और त्रिराज्य संधि के विरोध में की गई थी, किंतु फिर भी इसकी कुछ शर्तें अत्यंत उग्र थीं। फ्रांस की जनता ने यह अनुभव किया कि द्विराज्यीय संधि के कारण फ्रांस की शक्ति और सम्मान में वृद्धि हुई है तथा इसके एकाकीपन का अंत हुआ है। रूस को भी इस संधि से विशेष लाभ हुआ। फ्रांस ने उसे ट्रांस साइबेरियन रेलवे लाइन के निर्माण के लिए ऋण प्रदान किया तथा इस संधि के कारण एक बार फिर यूरोप में शक्ति संतुलन स्थापित हुआ, जो सन 1904 तक बना रहा। इस संधि के बाद ही इंग्लैंड ने भी अपनी पृथकीकरण की नीति का परित्याग कर दिया और यूरोप के देशों के साथ संधियों के क्रम को प्रारंभ किया, जिसके कारण यूरोप में एक बार पुनः शक्ति संतुलन भंग हो गया।
हार्दिक मैत्री समझौता। इंग्लैंड ने पर्याप्त लंबे समय तक शानदार पृथकीकरण की नीति को जारी रखा। वो अपने आप को महाद्वीपीय शक्ति न कहकर समुद्री शक्ति कहा करता था। वो मुख्य रूप से औपनिवेशिक व प्रसारवादी नीति का समर्थक था, परंतु अठारह ईस्वी में यूरोप दो गुटों में विभाजित हो गया था। अतः इंग्लैंड को किसी भी गुट का सदस्य न होने के कारण चिंतित होना स्वाभाविक था। इसके विपरीत विभिन्न मामलों पर उसके कई देशों के साथ संबंध अत्यंत तनावपूर्ण थे। जापान। जापान ने भी पुरातन रहन सहन को पूरी तरह से त्याग कर अपने आप को पश्चिमी तौर तरीके में डुबो दिया था। वो भी इंग्लैंड की भांति उपनिवेश स्थापित करना चाहता था। इस समय तक उसने पर्याप्त शक्ति ग्रहण कर ली थी, जिससे इंग्लैंड के ईजियन सागर के हितों को जापान से खतरा उत्पन्न हो गया था। जापान के विस्तार ने चीन में भी इंग्लैंड के हितों को खतरा उत्पन्न कर दिया था। रूस। इंग्लैंड व रूस एक दूसरे के पुराने शत्रु थे, परंतु इस समय तक उनकी शत्रुता में बहुत अधिक वृद्धि हो चुकी थी। इंग्लैंड ने 1878 ईस्वी की बर्लिन की संधि में रूस के विकास पर अंकुश लगाया था और रूस पुनः भूमध्य सागर में प्रविष्ट होने के प्रयास कर रहा था। तुर्की भी दोनों देशों के मध्य झगड़े का प्रमुख कारण बना हुआ था। रूस के एशिया की ओर विस्तार से इंग्लैंड अत्यंत चौकन्ना हो जाता था। वो उसे अपने भारत स्थित साम्राज्य के लिए खतरनाक समझता था और रूस की नीति की आलोचना किया करता था। पृष्ठ अट्ठासी। फ्रांस। मिश्र के प्रश्न पर फ्रांस इंग्लैंड का सबसे बड़ा शत्रु था। शत्रुता का प्रमुख कारण विभिन्न उपनिवेशों में दोनों के समान हित थे। अंग्रेज़ों के केप कॉलोनी से बढ़कर संपूर्ण अफ्रीका पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया था। फ्रांसीसी भी अफ्रीका में प्रवेश करने के इच्छुक थे, इसलिए फैशोडा में फ्रांसीसी व अंग्रेज़ी जनरल के बीच एक विवाद उठ खड़ा हुआ था और ऐसा प्रतीत होने लगा था कि दोनों देशों में फैशोडा के प्रश्न पर संघर्ष प्रारंभ हो जाएगा, किंतु फ्रांसीसी जनरल अपने देश की कमजोरियों से अवगत था, इसलिए वो पीछे हट गया और युद्ध के बादल छट गए। परंतु इन सब घटनाओं ने इंग्लैंड को पृथकीकरण की नीति के परित्याग के लिए प्रेरित किया तथा उसने यूरोप के अन्य देशों के साथ मैत्री संबंध स्थापित करने का प्रयास किया। सर्वप्रथम इंग्लैंड ने निम्नलिखित कारणों से आकर्षित होकर अपना ध्यान जर्मनी की ओर केंद्रित किया। नंबर एक, जर्मन सम्राट विलियम कैसर द्वितीय इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया का नाती था। नंबर दो, जर्मन व अंग्रेज़ दोनों का संबंध ट्यूटोनिक जाति से था। नंबर तीन, जर्मन और अंग्रेज़ी भाषा का मूल एक ही था। नंबर चार, दोनों देशों का भूतकाल समान था। दोनों ने एक साथ अपने सामान्य शत्रुओं के विरुद्ध युद्ध किए और संधियाँ की। नंबर पाँच, इंग्लैंड का प्रशासनिक वर्ग जर्मन के हैनोवर वंश से संबंधित था। नंबर छह, अनेक जर्मन ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में प्राध्यापक थे।
इसलिए सन 1899 में ग्रेट ब्रिटेन के उपनिवेश मंत्री जोसेफ चैम्बरलेन ने घोषित किया था, हमारे और जर्मनी के मध्य संधि होना सबसे अधिक स्वाभाविक है। फिर भी निम्नलिखित कारणों दोनों अपने उद्देश्य की प्राप्ति में असफल रहे। नंबर एक, जर्मनी इंग्लैंड की उदार शासन व्यवस्था का विरोधी था और सैनिक शक्ति को विशेष महत्व प्रदान करता था, इसलिए वो इंग्लैंड के उदार विचारों को अपने देश में प्रवेश नहीं करने देना चाहता था। नंबर दो, इंग्लैंड जर्मनी के एकीकरण की प्रगति के दौरान तटस्थ बना रहा। उसने कभी जर्मनी का समर्थन नहीं किया, अपितु डेनिश युद्ध एवं कुछ अन्य अवसरों पर उसने जर्मनी का विरोध किया। परंतु बिस्मार्क जब तक चांसलर पद पर आसीन रहा, उसने इंग्लैंड के मधुर संबंध बनाए रखे। परंतु उसके पतन के बाद इन संबंधों में पुनः तनाव आना प्रारंभ हो गया। नंबर तीन, विलियम कैसर द्वितीय के गद्दी पर बैठने के बाद जर्मनी की राजनीति में एक महान परिवर्तन आया। उसने पूर्वी समस्या में रुचि लेनी प्रारंभ की तथा जल सेना के विकास की ओर ध्यान दिया और घोषित किया, हमारा भविष्य समुद्र पर निर्भर करता है। इससे इंग्लैंड चौकन्ना हो गया और दोनों देशों के मध्य तनाव बढ़ने लगा। पृष्ठ नवासी। नंबर चार, इंग्लैंड और जर्मनी के संबंध को और अधिक खराब करने में पान जर्मन लीग का महत्वपूर्ण योगदान रहा। पान जर्मन संघ नीदरलैंड व स्विट्जरलैंड को प्राप्त करने का इच्छुक था और इंग्लैंड इसका घोर विरोधी था। नंबर पाँच, विलियम कैसर द्वितीय द्वारा भेजे गए बधाई के तार ने, जो उसने बोरो के राष्ट्रपति क्रूगरो को अंग्रेज़ों के विरुद्ध उनकी विजय के उपलक्ष्य में भेजा था, आग में घी का काम किया और दोनों देशों के बीच विद्वेष को और अधिक बढ़ा दिया। इस तार की सर्वत्र निंदा की गई। अखबार मॉर्निंग पोस्ट ने लिखा, आक्रमण एक मूर्खता थी, परंतु तार उससे भी बड़ी मूर्खता थी। महारानी विक्टोरिया ने भी विलियम द्वितीय द्वारा भेजे गए इस तार की कटु आलोचना की। इससे विलियम द्वितीय की बहुत बदनामी हुई। जर्मनी व इंग्लैंड के इस आपसी विरोध के कारण ही विलियम द्वितीय ने इंग्लैंड से मित्रता की अवहेलना करते हुए कहा था, बर्लिन का रास्ता वियना होकर जाता है। इसका तात्पर्य ये था कि इंग्लैंड को जर्मनी से मित्रता करने से पूर्व ऑस्ट्रिया से मित्रता करनी चाहिए, परंतु पूर्वी समस्या के प्रश्न पर इंग्लैंड व ऑस्ट्रिया के हित परस्पर विरोधी होने के कारण दोनों के मध्य कोई समझौता संभव नहीं था, इसलिए जर्मनी व इंग्लैंड के मध्य भी कोई समझौता संभव नहीं था। इंग्लैंड और फ्रांस के संबंध। इंग्लैंड व फ्रांस दोनों ने रूस के विरुद्ध क्रीमिया के युद्ध में भाग लिया था। प्रारंभ में नेपोलियन तृतीय द्वारा अपनाई गई संरक्षण की नीति के कारण फ्रांस और इंग्लैंड के आपसी संबंध अत्यंत मधुर थे, परंतु कालांतर में नेपोलियन तृतीय की साम्राज्यवादी नीति के कारण संबंधों में तनाव आना प्रारंभ हो गया था।
नेपोलियन तृतीय को इटली में सहयोग के कारण नीस और सेवाएँ के प्रदेश प्राप्त हुए थे, किंतु जर्मनी के एकीकरण में सहयोग के उपलक्ष्य में वो बेल्जियम और राइन के प्रदेशों को और प्राप्त करना चाहता था। नेपोलियन तृतीय मैक्सिको पर भी अपना प्रभुत्व स्थापित करने का इच्छुक था। इससे इंग्लैंड अत्यधिक क्षुब्ध हो गया और 1870 ईस्वी के युद्ध के बाद उसने तटस्थता की नीति का अवलंबन किया, जिसके फलस्वरूप फ्रांस को पराजय का मुँह देखना पड़ा। बिस्मार्क 1870 ईस्वी के सेडान के युद्ध के बाद फ्रांस को यूरोप में मित्र विहीन बनाए रखना चाहता था। अपने इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए उसने रूस व इंग्लैंड के साथ मैत्री संबंध स्थापित किए और इसके लिए उसने न तो जल सेना का विकास किया और न ही उपनिवेश स्थापना की ओर ध्यान दिया, क्योंकि ऐसा करके वो इंग्लैंड से अपने संबंध खराब करना नहीं चाहता था। फ्रांस ने सक्रिय रूप से औपनिवेशिक दौड़ में भाग लेकर इंग्लैंड के साथ अपने संबंधों को बिगाड़ लिया था। दोनों अफ्रीका में अपने अपने उपनिवेश स्थापित करना चाहते थे। फ्रांस ने प्रारंभ में ही अल्जीरिया पर अधिकार कर लिया था। उसने बिस्मार्क से प्रोत्साहन प्राप्त करके ट्यूनिस पर भी आधिपत्य स्थापित कर लिया था। अठारह ईस्वी में कांगो पर प्रभुत्व स्थापित करने के बाद वो मोरक्को पर अधिकार जमाना चाहता था, परंतु इंग्लैंड इसका विरोधी था, क्योंकि इससे इंग्लैंड के व्यापार पर विपरीत प्रभाव पड़ता था। साथ ही इंग्लैंड ने पहले से ही ट्रांसवाल, नेटाल व ऑरेंज फ्री स्टेट पर आधिपत्य जमा लिया था और वो सूडान पर भी प्रभुत्व स्थापित करना चाहता था। फ्रांस भी सूडान को प्राप्त करने का इच्छुक था। पृष्ठ नब्बे। मिस्र पर भी फ्रांस और इंग्लैंड दोनों अपना अपना प्रभुत्व जमाने के लिए प्रयत्नशील थे, परंतु नील नदी के युद्ध में फ्रांस की सेनाएँ बुरी तरह से पराजित हो गई थी, जिससे मिस्र पर अधिकार जमाने की उनकी इच्छा की पूर्ति नहीं हो सकी थी। फैशोडा की घटना 1899 इंग्लैंड व फ्रांस दोनों फैशोडा पर आधिपत्य जमाना चाहते थे। फ्रांसीसी जनरल मार्श ने वहाँ पर अपना झंडा गाड़ दिया था, जिसका अंग्रेज़ी जनरल किचनार ने घोर विरोध किया। दोनों देशों में फैशोडा के प्रश्न पर युद्ध अवश्यंभावी प्रतीत होने लगा, परंतु दकाजे की बुद्धिमत्ता के कारण युद्ध टल गया, जिसने फ्रांस की दुर्बलताओं को दृष्टिगोचर करते हुए पीछे हटना ही श्रेष्ठकर समझा। फ्रांस के सुयोग्य राजनीतिक जानते थे कि इंग्लैंड से युद्ध करने पर उसे अपनी अनेक उपलब्धियों से हाथ धोना पड़ेगा। अतः उसने अपनी सेनाओं को फैशोडा से वापस बुला लिया तथा भविष्य में मिस्र की ओर न बढ़ने का भी वादा किया। इंग्लैंड ने फ्रांस को अफ्रीका से पश्चिम में विकास करने की अनुमति प्रदान कर दी। दकाजे इस समझौते में और विस्तार करने का भी इच्छुक था, परंतु लॉर्ड सेल्सबरी इसके लिए तैयार नहीं था। फिर भी इस समझौते के परिणाम स्वरूप दोनों देशों के संबंधों में सुधार होना प्रारंभ हो गया था। सन 1900 में पेरिस में एक नुमाइश का आयोजन किया गया था, जिसमें ब्रिटिश चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स को भी निमंत्रण दिया गया था और सेल्सबरी ने इसकी पुष्टि की थी। अनेक अंग्रेज़ों ने इस नुमाइश में भाग लिया तथा इसे सफल बनाया था।
एडवर्ड सप्तम के सिंहासनारोहण व सेल्सबरी के त्यागपत्र ने फ्रांस व इंग्लैंड के संबंधों में और अधिक सुधार के अवसर प्रदान किए। सम्राट एडवर्ड सप्तम ने पेरिस की यात्रा की और वहाँ उसका हार्दिक स्वागत किया गया। फ्रांस के राष्ट्रपति लूबे ने भी प्रत्युत्तर में लंदन की यात्रा की, जहाँ उसका गर्मजोशी से अभिनंदन किया गया। लूबे की विदाई के अवसर पर सम्राट एडवर्ड सप्तम ने कहा, मैं हृदय से दोनों देशों के मध्य स्थायी मधुर संबंधों और सहयोग की स्थापना का इच्छुक हूँ। इस घोषणा से ये स्पष्ट हो जाता है कि इंग्लैंड फ्रांस के साथ मैत्री संबंध स्थापित करने का इच्छुक था, किंतु फ्रांस के द्वारा सन 1899 में प्रस्तावित मैत्री को इंग्लैंड भी अस्वीकार कर चुका था। फिर भी सन 1903 में इंग्लैंड ने जब मैत्री का एक प्रस्ताव फ्रांस के सामने रखा, तब फ्रांस ने उसे तुरंत स्वीकार कर लिया, जिसके द्वारा ये निश्चय किया गया कि यदि उपनिवेशों के संबंध में दोनों देशों में कोई मतांतर उत्पन्न हो जाए, तब उसे मध्यस्थता द्वारा हल किया जाए। 8 अप्रैल 1904 को दोनों देशों के मध्य इस आशय का एक समझौता हो गया। वस्तुतः इस समझौते के द्वारा दोनों देशों के मध्य संबंधों में सुधार हुआ। वॉन ब्यूलो ने इस समझौते के संबंध में कहा था, मैं ये कह सकता हूँ कि हमारे पास इस आशय का कोई कारण नहीं है कि यह समझौता किसी भी शक्ति के विरोध में किया गया है। ये केवल इंग्लैंड और फ्रांस के मतांतरों को दूर करने का एक प्रयास मात्र था। पृष्ठ इक्यानवे। वस्तुतः एंग्लो फ्रेंच समझौते के कारण जर्मनी की शक्ति को गहरा आघात पहुँचा और यूरोप में उसके प्रभाव का अंत हो गया। एक जर्मन राजनीतिज्ञ ने इस समझौते को नितांत स्वाभाविक और पूर्णतया उचित कहा था। इंग्लैंड के लोगों को इस समझौते से अत्यंत प्रसन्नता हुई, किंतु कुछ नेताओं ने इसका विरोध किया। वे जर्मन को भी इस समझौते में सम्मिलित कराना चाहते थे, नहीं तो वो इसे जर्मन विरोधी समझेगा, परंतु जर्मनी ने इस समझौते को भंग कराने के प्रयास किए, क्योंकि इससे उसकी स्थिति अत्यंत कमज़ोर हो गई थी। उसने सन 1905, 1908 व 1911 ईस्वी में तीन बार मोरक्को संकट को उठाया और इंग्लैंड तथा फ्रांस के मध्य दरार उत्पन्न करने की कोशिश की। किंतु इंग्लैंड ने प्रत्येक अवसर पर फ्रांस का समर्थन किया। इससे जर्मनी के विरोध के बाद भी इंग्लैंड व फ्रांस के संबंध परस्पर मधुर बने रहे। ऑस्ट्रिया के अतिरिक्त किसी भी अन्य राष्ट्र ने मोरक्को संकट के अवसर पर जर्मनी का समर्थन नहीं किया। त्रिराज्य संधि के सदस्य राष्ट्र इटली ने भी जर्मनी का सहयोग न करके ये सिद्ध कर दिया कि उसका वास्तविक झुकाव इंग्लैंड और फ्रांस की ओर है। जर्मनी ने घोषित किया कि हम अपनी सुरक्षा के लिए अब तुष्टिकरण की नीति के स्थान पर तलवार की नीति अपनाएँगे। जर्मनी ने रूस को अपने गुट में मिलाने के लिए भी अनेक प्रयास किए और जर्मनी के शासक विलियम कैसर द्वितीय ने रूस के जार सम्राट के साथ 1904-1905 ईस्वी में निरंतर पत्र व्यवहार किया, जो यूरोप के इतिहास में विली निकी पत्र व्यवहार के नाम से जाना जाता है। अतः दोनों सम्राट बियोको नामक स्थान पर मिले और 3 जुलाई 1905 को दोनों ने आपस में एक गुप्त संधि कर ली, जिसके अनुसार ये निश्चित किया गया कि कोई देश किसी एक पर आक्रमण करेगा, तब दोनों देश एक दूसरे की सहायता करेंगे। परंतु रूसवादियों के विरोध के कारण ये संधि टिकाऊ सिद्ध नहीं हुई, चूँकि जर्मन अपने उद्देश्य को प्राप्त करने में पूरी तरह असफल रहा, वो इंग्लैंड को अपना कट्टर शत्रु समझने लगा। 1907 का एंग्लो रूसी समझौता। मध्य एशिया और बाल्कन राज्यों में इंग्लैंड और रूस के हित परस्पर विरोधी थे। एक बार इंग्लैंड के प्रधानमंत्री एडवर्ड ग्रे ने इस संदर्भ में कहा था, जब कभी दो देशों के हित एक दूसरे से बुरी तरह से टकराते हैं, तब वो या तो पक्के मित्र अथवा प्राणघातक शत्रु बन जाते हैं। आजकल रूस की स्थिति शोचनीय थी। सन 1905 में रूस में क्रांति हो चुकी थी और इसी वर्ष रूस को जापान के हाथों एक करारी पराजय का सामना करना पड़ा था। साथ ही इसी समय जर्मनी और ऑस्ट्रिया ने रूस विरोधी गुट बनाकर उसकी स्थिति को दयनीय बनाने में सहयोग किया था। सन 1902 की एक संधि के अनुसार जापान इंग्लैंड का मित्र था। अतः यदि एंग्लो रूसी समझौता हो जाता तब जापान पर सरलता से नियंत्रण स्थापित किया जा सकता था। इंग्लैंड का सम्राट एडवर्ड सप्तम जर्मनी का विरोधी था, किंतु रूस का विदेश मंत्री इंग्लैंड के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करने के पक्ष में था। अंग्रेज़ी जनता भी रूस के साथ संधि की इच्छुक थी। पृष्ठ बानवे। ब्रिटिश राजदूत हार्डिंग भी इस नीति का पोषक था, इसलिए इंग्लैंड और रूस में एक संधि हो गई जिससे दोनों पक्षों को लाभ हुआ। इस संधि ने रूस को जर्मनी व ऑस्ट्रिया के भय से मुक्त करा दिया। इससे बाल्कन समस्या के मामले में इंग्लैंड को रूसी भय से मुक्ति मिल गई। तुलनात्मक दृष्टि से रूस के मुकाबले इंग्लैंड को इस संधि से अधिक लाभ पहुँचा। सन 1904 के एक समझौते के द्वारा फ्रांस और इंग्लैंड में पहले ही मित्रता स्थापित हो चुकी थी। फ्रांस रूस का मित्र था, किंतु इंग्लैंड और रूस के संबंध मधुर नहीं थे। अतः यदि रूस और इंग्लैंड के मध्य युद्ध प्रारंभ हो जाता, तब फ्रांस अत्यंत गंभीर परिस्थितियों में फंस जाता। उसे सहायता करने के लिए दो मित्रों में से एक को चुनना पड़ता, जिसकी वो सहायता नहीं करता, उसी के साथ उसके संबंध खराब हो जाते। इसलिए उसने रूस व इंग्लैंड के मध्य संधि के लिए हर संभव प्रयास किए। इस संधि की जर्मनी में अत्यधिक प्रतिक्रिया हुई। जर्मन सम्राट विलियम कैसर द्वितीय ने यह घोषित किया कि हमें चारों ओर से घेरने का प्रयास किया जा रहा है, किंतु मित्र राष्ट्रों ने उसे आश्वासन दिया कि ये एक सुरक्षात्मक संधि है और कदाचित जर्मनी के विरोध में नहीं है। ब्रिडेनबर्ग लिखता है, त्रिराज्य संधि न तो जर्मनी के लिए खतरनाक और न ही मित्र राष्ट्रों के लिए सुरक्षात्मक संधि है, परंतु इस संधि ने जर्मनी को कमज़ोर अवश्य बना दिया था। अब चूँकि वो कमज़ोर दल का नेता रह गया था, अतः उसके लिए ये अनिवार्य हो गया था कि वो अपनी जल शक्ति का विस्तार करे। सन 1914 से पूर्व यूरोप में होने वाली संधियों की आलोचना करते हुए थॉमसन ने लिखा है, युद्ध के लिए मार्ग अच्छी नीयत किंतु बुरे तरीके से बनाया गया था। तात्पर्य ये है कि संधियों का स्वरूप सुरक्षात्मक होते हुए भी उनकी आत्मा आक्रमणात्मक थी। यूरोप की इस नवीन गुटबंदी ने पुराने कूटनीतिक व्यवस्था को छिन्न भिन्न कर दिया था। यूरोप में इस समय अनेक क्रांतिकारी परिवर्तन हुए। शत्रु राष्ट्र एक दूसरे के मित्र बन गए और मित्र राष्ट्रों में शत्रुता की भावना का उदय हुआ। इंग्लैंड, रूस व फ्रांस जैसे विरोधी राष्ट्रों के मैत्री बंधन में बंध जाने के कारण कुछ समय के लिए युद्धों पर अंकुश लग गया, क्योंकि इससे एक बार पुनः यूरोप महाद्वीप में शक्ति संतुलन स्थापित हो गया था। प्रारंभ में यूरोप में दो प्रमुख दल थे, नंबर एक त्रिराज्य संधि और दूसरा हार्दिक मैत्री समझौता। प्रथम दल के ऑस्ट्रिया, जर्मनी और इटली सदस्य थे, किंतु दूसरे दल में इंग्लैंड, फ्रांस व रूस सम्मिलित थे। परंतु कालांतर में कुछ अन्य छोटे दलों का भी उदय हुआ, जिसके लिए इटली पूरी तरह से उत्तरदायी था। यद्यपि इटली स्वयं त्रिराज्य संधि का सदस्य था, किंतु उसने सन अठारह में इंग्लैंड के साथ अलग से एक संधि कर ली थी। इटली ने सन अठारह में ही ऑस्ट्रिया व जर्मनी के साथ 1900 ईस्वी में प्रशा से और 1902 ईस्वी में फ्रांस से भी एक संधि कर ली। इस संदर्भ में थॉमसन ने लिखा है, इटली की इन गुप्त संधियों ने गुटबंदियों को एक नया मज़ाक बना दिया था। पृष्ठ तिरानवे। इटली द्वारा त्रिराज्य संधि का त्याग। जर्मनी इटली की नीति को चालाकी से परिपूर्ण समझता था। बिस्मार्क को उस पर कतई विश्वास नहीं था और इसलिए प्रारंभ से ही वो इटली को अपने दल में मिलाना नहीं चाहता था। किंतु बाद में ये स्पष्ट हो गया कि इटली यूरोप के दोनों गुटों का सदस्य था। वस्तुतः इटली को परिस्थितियों के वशीभूत इस प्रकार का कदम उठाना पड़ा था। ऑस्ट्रिया परतंत्र इटली के प्रश्न पर उसका शत्रु था और बिस्मार्क उसका हृदय से सहयोग नहीं करता था। अतः उसने कूटनीति के आधार पर दोनों दलों के साथ गठबंधन कर लिया था। इटली अल्बानिया पर अधिकार स्थापित करना चाहता था। ऑस्ट्रिया भी अल्बानिया की ओर लालचपूर्ण नज़रों से देख रहा था। दोनों देश एड्रियाटिक सागर पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने के इच्छुक थे। ऑस्ट्रिया द्वारा बोस्निया और हर्जेगोविना पर अधिकार किए जाने का इटली ने घोर विरोध किया था। उसने ऑस्ट्रिया द्वारा संचक रेलवे लाइन के निर्माण का विरोध किया, परंतु जर्मनी ने इस अवसर पर भी इटली का सहयोग नहीं किया। 1910 ईस्वी में इटली ने ट्रिपोली पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया, जिसका उसके मित्र ऑस्ट्रिया और जर्मनी ने घोर विरोध किया। इसलिए इटली ये सोचने लगा था कि त्रिराज्य संधि में उसके हित सुरक्षित नहीं थे। बोस्निया के संकट के अवसर पर इटली के संसद के एक सदस्य ने कहा था, एकमात्र राज्य जो हमें युद्ध के भय से डराता रहता है, वो हमारा ही मित्र है। 1908 ईस्वी में इटली त्रिराज्य संधि को छोड़ने का इच्छुक था, परंतु समय को उपयुक्त अनुभव न करते हुए उसने इस निर्णय को कार्यान्वित करने में विलंब किया। ट्रिपोली पर आधिपत्य स्थापित करते समय भी इटली को फ्रांस, इंग्लैंड और रूस का समर्थन प्राप्त था।
अपने मित्रों के विरोधी दृष्टिकोण को देखते हुए इटली ने इंग्लैंड, फ्रांस व रूस के साथ 1915 ईस्वी में लंदन की संधि कर ली, जिसके द्वारा मित्र राष्ट्रों ने इटली को अनेक लाभों का विश्वास दिलाया और उसे अपनी ओर महायुद्ध में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। इस प्रकार लंदन की संधि में प्रदत्त विभिन्न आश्वासनों से प्रेरित होकर इटली ने मित्र राष्ट्रों की ओर से युद्ध में भाग लिया। यद्यपि वो अभी भी त्रिराज्य संधि का सदस्य था। निसंदेह, यूरोप इस समय दो सैनिक गुटों में बटा हुआ था और युद्ध की संभावनाएँ अत्यधिक बढ़ने लगी थी। किंतु यदि विलियम द्वितीय अपनी जबान पर नियंत्रण कर लेता, तब भी इसे टाला जा सकता था। उसके उत्तेजनापूर्ण भाषणों ने युद्ध के विस्फोट को अनिवार्य बना दिया था। अधिक जल सेना, अधिक स्थल सेना और अधिक बारूद तथा यदि वे युद्ध चाहते हैं तो प्रारंभ कर सकते हैं। हम उससे भयभीत नहीं हैं। आदि उसकी घोषणाओं ने वातावरण को विषाक्त बना दिया था। एक प्रसिद्ध इतिहासकार ने लिखा है, सन 1905 में त्रिराज्य गुट व हार्दिक मैत्री संघ दोनों साथ साथ थे, परंतु 1914 ईस्वी में वे दोनों आमने सामने थे। इस प्रकार गुटबंदियों का गठन और शस्त्रों की होड़ ने सन 1914 में प्रथम विश्व युद्ध को अनिवार्य बना दिया था। महायुद्ध के विस्फोट में 1870 से 1914 ईस्वी तक राजनीतिक एवं कूटनीतिक परिस्थितियों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। यूरोप का शक्तिशाली गुटों में विभाजन भी अत्यंत घातक सिद्ध हुआ और अंततः महायुद्ध की ज्वाला धधक उठी। पृष्ठ चौरानवे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न एक। 1914 में विश्व युद्ध प्रारंभ होने से पूर्व यूरोपीय कूटनीति पर एक लेख लिखिए। प्रश्न दो। 19वीं शताब्दी में एंग्लो फ्रेंच प्रतिद्वंद्विता के कारण बताइए। प्रश्न तीन। 1904 में सौहार्दपूर्ण समझौता की स्थापना किस प्रकार हुई थी? प्रश्न चार 1907 में एंग्लो रूसी समझौते का वर्णन कीजिए। लघु उत्तरीय प्रश्न प्रश्न एक, त्रिसम्राट संघ 1872 की पृष्ठभूमि को स्पष्ट कीजिए। प्रश्न दो, द्विराज्य संधि अठारह की मुख्य शर्तों की विवेचना कीजिए। प्रश्न तीन, त्रिराज्य संधि अठारह की धारणाओं को समझाइए। प्रश्न चार, फ्रांस रूस मैत्री संधि अठारह चौवन के लिए उत्तरदायी परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न एक, किसने कहा पाँच शक्तियों द्वारा शासित यूरोप महाद्वीप में त्रिकोण बने रहो? नंबर एक, मेटरनिख। नंबर दो, नेपोलियन प्रथम। नंबर तीन, बिस्मार्क। नंबर चार, विलियम द्वितीय। सही उत्तर है नंबर तीन, बिस्मार्क। प्रश्न दो, बिस्मार्क ने सन अठारह में किस देश के साथ पुनर्आश्वासन संधि की? नंबर एक रूस, नंबर दो ऑस्ट्रिया, नंबर तीन इटली और नंबर चार जर्मनी। सही उत्तर है नंबर एक रूस। प्रश्न तीन, सन अठारह की द्विराज्य संधि किन दो देशों के मध्य संपन्न हुई थी? नंबर एक, ऑस्ट्रिया रूस, नंबर दो ऑस्ट्रिया जर्मनी, नंबर तीन रूस जर्मनी और नंबर चार फ्रांस रूस। सही उत्तर है नंबर दो ऑस्ट्रिया जर्मनी।
प्रश्न चार, ऑस्ट्रिया, जर्मनी व इटली के मध्य त्रिराज्य संधि कब संपन्न हुई थी? नंबर एक, अठारह नंबर दो, अठारह सौ इकहत्तर, नंबर तीन, अठारह सौ बयासी और नंबर चार, अठारह सौ नब्बे। सही उत्तर है नंबर तीन, अठारह सौ बयासी। प्रश्न पाँच, फ्रांस ने सन अठारह सौ तिरानवे चौरानवे में किस देश के साथ मैत्री संधि की थी? नंबर एक रूस, नंबर दो इंग्लैंड, नंबर तीन जर्मनी, नंबर चार इटली। सही उत्तर है नंबर एक रूस। प्रश्न छह 1904 का हार्दिक मैत्री समझौता किन दो देशों के मध्य संपन्न हुआ था? नंबर एक फ्रांस रूस, नंबर दो जर्मनी ऑस्ट्रिया, नंबर तीन फ्रांस इंग्लैंड, नंबर चार इटली फ्रांस। सही उत्तर है नंबर तीन फ्रांस इंग्लैंड। प्रश्न सात, किसने कहा बर्लिन का मार्ग वियना होकर जाता है? नंबर एक बिस्मार्क, नंबर दो कावूर, नंबर तीन मेटरनिक, नंबर चार विलियम द्वितीय। सही उत्तर है नंबर चार विलियम द्वितीय। प्रश्न आठ, इटली ने ट्रिपोली पर कब अधिकार किया था? नंबर एक उन्नीस सौ दस, नंबर दो उन्नीस सौ ग्यारह, नंबर तीन अठारह सौ पंचानवे, नंबर चार उन्नीस सौ दो। सही उत्तर है नंबर एक उन्नीस सौ दस। पृष्ठ पंचानवे।